अच्छा आज हमारे बड़े स्पेशल एक गेस्ट हैं वो लहौर स्टूडियो से में जॉइन करेंगे वैसे गेस्ट तो नहीं है असल में देखा जाए तो में जबान वो है हमारी सपोर्ट सिस्टम जो है वो वो जो हम समा में काम करते हैं हमें कोई भी मुश्किल हो कोई भी तो माय ऑल्वेस गोटो परसन और मेरी तो मैं तो हमेशा बोलती हूं कि नूर भाई जैसे आपको मेरी वाज़ी पहुंची कि जो मेरा सुपका समा जो मेरा मॉर्निंग्शू है उसके जुमारे क्यों कि हम टीम की तरह काम करते कभी को यह नहीं बताता हमें यहां पे हमारे अगर हम एक सबसे अच्छी बात है कि जी मैं आपके सीनियर हूं यह मैं आपको बॉस हूं हमें शहीं बताया जाता है कि हम आपकी टीम है आपको कोई मुश्किल हो तो आपने हमारे पास आना है तो जो मैरे सबसे सीनियर टीम मेंबर है चौदी साहब आज बाहर स्चूडिय जो मारे नूर भाई के साथ माज़ देए सामल के चौडिय साथ असलाम लेकूम असलाम लेकूम थैंक यूवेरी मच वर यूर कंपलिमेंट्स और यह ऑनस्ली वाकिया ही टीम है टीम के बाद हम एक कंपलीट फैमिली में कनवल्ट हो गए हैं अगर हम एक फैमिली की तरह काम ना करें तो यह जो आज साथ आठ घंटे की ट्रांस्मिशन आप लोगों ने रमजान में की और जिस तरह से की है और जितनी सुब करफतारी से बेनिज की है यह आप लोगों का क्रेड़ है और आप लोगों का पॉन्चाया है मैं समझता हूं के पाकिस्तान के टीवी चैम औ चैनल्स के लिए ये एक अजाज है कि कोई लोग इतनी मेहनत के साथ अपने नभी का पेगाम, अपने अल्ला का पगाम लोगों तक इस जजबे के साथ पंचाते हैं और सबसे बड़ी बात ये है कह मने किसी सैट की बुरियाद पर काम नी किया हमने लग पेगाम को लग लग एलग अलफाज में नभी की सीरत को नभी की सीरत के अंदाज में आगे पंचाने की कोशिए और मैं इस से जादा मेरे लिए खुशी और इत्मानान की वज़ा नहीं हो सकती कोई कि हम अपने मजब को अपने इमान को अपने फेथ को लोगों को मजबूत करने के लिए अपने पेगाम को आगे पंचाया और आपके तमाम पार्टिस्पेंट जो शरीक रहे डे वन से लेके आज तक आप बदिया आपके साथ दूर भाई ने जिस तरह ये अफ़तारी और खास तोर पे इनुने जिस तरह सारी की ट्रास्मिशन को चार चांद लगाये हैं वो हमारे लिए बड़ा मुश्किल हो गया है कि हम इस मैयार को आगे कैसे बढ़ाएंगे क्योंकि इन्हों ने वो बलंदियां चूदी हैं आप लोगों ने कि हमें इस में आगे काम करने के लिए बहुत कोई सोचना पड़ेगा और शायद पूरा साल अगले रमजान के लिए सोचना पड़ेगा तब जाके शायद हमें इस मैयार को बरकरार रख सकेंगे कांग्राचुलेशन टू दा होल टीम और मैं यहाँ पे न्यूज की जो हमारी टीम है मैं तो जी देखें मुझे तो आप लोग आप समझ लें यकीन मानें के वाकिए मेरी जमेदारी है कि आप लोग को कमफर्टेबल रखो ता कि आप लोग समूथली काम कर सकें और अगर मै मैं उसमें कामयाब रहा हूं तो मेरे लिए दौा किया किजिए बस मेरे लिए इससे बड़ा शायद को दूसरा कोई एसेट नहीं हो सकता तो खुश रहें और आप सब लोग इसी तरह रमदान की ट्रांस्विशन करते रहें अपनी जमेदारियां पूरी करते रहें और मुती के साथ थामें और मुसल्म उम्मा के लिए एक काम कर सके जिस पेगाम को पंचाने की जरूरत है बदकिस्मती से नई पंचा पारे हैं फलस्तीन में जो कुछ हो रहा है जो कुछ हिंदुस्तान के मुसल्मानों के साथ हो रहा है जो कुछ रोहिंग्या में हुआ बर्मा जरूरत है और ये पेगाम आज आप लोगो को देना है कि उम्मत को एक करने का अलम जो है हम सब को मिल के उठाना है ये किसी एक की जिमेदारी नहीं है ये हम सब की जितबाई जिमेदारी है और हमें इसी पर काम करने की जरूरत है तो नूर भाई बहुत शुक्री है आपका ज तो ये जिनको आप अभी सुन रहे थे चौदी साब को ये इनका ब्रेंचाइल था और इन्हों ये सारा सोचा और ये ट्रांस्विशन और जो पहर हमें मिले इसारी में इतने बाबरकत और इनकी गुफ्तुगू से मुझे ये भी लगा मदिया कि ये बड़े डिसिजिन मेकर् उन सब बड़े लोगों को जाहिजा लेना पड़ेगा कि कहां कहां कमी है और कहां कहां में अपनी सफों में इताहाद रखता है लेकिन चौदी सब मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि जब एक कॉम्पिटिशन होता है चैनल्स के माबैन और वो उसमें बहुत सारे फैक् ना मैंने ये महसूस किया कि मुझे इसका फैनाशल आस्पेक्ट क्या है मेरे सामने सिर्फ मकसद ये था कि हम दीन का पेगाम लोगों के तक उसकी असल स्पिरिट के साथ बच जाए और अगर हम उसमें कामयाब हो जाएंगे तो बाकी सब पहलो कवर हो जाएंगे तो मैं का हिस्सा नहीं बाएंगे और खास तो पर पाकिस्टाइन ऐसा मुल्क जहां पर दीन के मामले में लोग बहुत संसिटिव हैं बहुत हसास हैं वो छोटी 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 चीज़ पर अपनी राये देते हैं और उस पर आगे बढ़ते हैं तो अलहमदुलिल्ला रब लालमीन ह इस तरह की तमाम कंटरवर्सी से बाहर है और आपने तमाम दोस्तों को तमाम साथियों को एक लड़ी में परो के इस काम को आगे बढ़ाया है और ये आपकी टीम का और बदिया की जो एफर्ट थी मैं समझता हूँ बहुत ही कामे अब़ी से आप लोगों इसको आगे बना इस वक्त में कोई शेयर क्या आपका जहन इस वक्त क्या कह रहा है कि हम क्या सुन सकेंगे इस पहले कि मैं फसी भाई की तरफ जाओं एक बाद मैं एप्रिशेट करना चाहूंगी बहुत सारे लोग जानते नहीं हम जिस इस वक्त मुल्ट में रहें जो महंगाई की सुरत हाल है समा क्योंकि चॉईस साब यहां बैठे हुए और हो सकता है लोगों को जारे बाद पसदना है चॉईस साब भी बाद में के मद्या क्यों मैंशन किया है लेकिन हम जिस इदारे में रहते हैं आपे कोशिश होती है कि हर शक्स चाहे उसकी सैलरी कुछ भी हो अगर कम कम कमाने व बहुत फखर महसूस होता है एक तो आप देखें कि जो सैलरी का बारे कम से कम वो भी बहुत अच्छा है और ओरTI है हरी ACE बादर चेर्मिन साफ का भी शुक्रिया दा करना चाहेंगे विए अगर अगर हम कहीं कमी कुताही कर रहे हैं तो उस वर्कर के साथ तालुक नहीं होना चाहिए वर्कर को उसकी मेहनत और उसका एवाड जो हर हाल में मिलना चाहिए हमें अपनी कमियां और कुताहीं देखनी चाहिएं कि हम अपने बिजनस को वाइबल नहीं कर पा रहें लेकिन वो तो अपना 100% दे रहे हैं ना तो उनके 100% का 100% जरूर मिलना चाहिए और इस पर हमेशा उनका फोकस रहा है और वो यह समझते हैं कि जो लोग कम तरखा पर काम क बेहतर तरखा मिलें और बेहतर रोजगार के साथ साथ अच्छा महोल और जो फिसलीटेशन दी जा सकती है वो दी जाया और वो उनका प्राइम गोल है जो समा में वो हमेशा रखते हैं लेकिन इसके अलावा वो अपने बाकिये दारू में भी इसका पूरी तरह ख्याल रख